वर्ल्ड क्रिकेट में मचा हाहाकार, भारत का खतरनाक अवतार देखकर हिल गई Bangladesh की टीम। पूरी दुनिया में चला भारतीय टीम का सिक्का, इतिहास के पन्नों में दर्ज हो गया Kanpur test match. World cricket को हमेशा याद रहेगा भारतीय टीम का ये खूंखार अवतार, कभी नहीं भूलेंगे भारतीय क्रिकेट प्रेमी कानपुर टेस्ट के इन पांच हीरो को जिनकी वजह से मिली है टीम को जीत। चारों तरफ से मिल रही है बधाई, जश्न मना रहे हैं रोहित शर्मा, डांस कर रहे हैं गौतम गंभीर। अगर ये पांच खिलाड़ी न होते तो कभी न जीतता भारत, न बन पाता इतना बड़ा रिकॉर्ड। कानपुर टेस्ट के अंतिम दिन में भारतीय टीम ने Bangladesh को सात विकेट से हरा दिया। टीम इंडिया को Bangladesh ने खेल के आखिरी दिन पंचानवे रनों का लक्ष्य दिया था, जिसमें टीम इंडिया ने लंच ब्रेक के बाद तीन विकेट के नुकसान पर आसानी से हासिल कर लिया। इस जीत के साथ भारतीय टीम ने दो जीरो से जीत दर्ज की और वर्ल्ड चैंपियनशिप में फाइनल की तरह मजबूत कदम बढ़ा दिया है। बारिश से प्रभावित कानपुर टेस्ट मैच एक समय में ड्रा की तरफ बढ़ता चला जा रहा था, लेकिन टीम इंडिया के खिलाड़ियों ने तूफानी खेल दिखाते हुए मैच को जीत की तरफ मोड़ दिया। ऐसे में आइए जानते हैं जीत के पांच हीरो के बारे में। कानपुर टेस्ट मैच में जीत के सबसे बड़े हीरो बनकर उभरे हैं यशस्वी जायसवाल। ये वही जायसवाल है जिनकी लय बेहद खराब चल रही थी। लोग कह रहे थे कि अब बीसीसीआई जायसवाल को दूध में मक्खी की तरह निकालकर फेंक देगा, क्योंकि जैसे जायसवाल आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं वैसे उनका बल्ला उन्हें रोक देता है। लेकिन यशस्वी जायसवाल ने मेहनत की, खुद पर काम किया और जायसवाल ऐसा चमके कि बड़े-बड़े खिलाड़ी गर्दा हो गए और कई बड़े रिकॉर्ड टूट गए। बारिश से प्रभावित मैच में यशस्वी जायसवाल ने जिस तूफानी अंदाज में बैटिंग की, उसे देखकर Bangladesh के गेंदबाज दहल गए। बारिश के कारण तीन दिन खराब होने के बाद Bangladesh को उम्मीद नहीं थी टीम इंडिया अंतिम दो दिन में इस तरह की क्रिकेट खेलेगी। यशस्वी ने टीम इंडिया के लिए रोहित शर्मा के साथ मिलकर पहली पारी में गेंदबाजों की धज्जियां उड़ाकर रख दी। पहली पारी में उन्होंने इकतीस गेंदों में अपनी फिफ्टी पूरी की। हालांकि वो शतक के करीब पहुंचकर बहत्तर रन के स्कोर पर अपना विकेट गंवा बैठे। तो वहीं दूसरी पारी में भी उन्होंने भारत के लिए इक्यावन रन की दमदार पारी खेली। Bangladesh के खिलाफ जसप्रीत बुमराह ने तूफानी अंदाज में गेंदबाजी की। उनके आगे मेहमानों की टीम के बल्लेबाजों के पैर कांप गए। बुमराह ने अपनी गेंदबाजी से मैच में खूब कहर बरपाया और दोनों पारियों में मिलकर छह विकेट अपने नाम किए। तीसरा सबसे बड़ा नाम है रविचंद्र अश्विन का। चेन्नई टेस्ट में बल्ले से कमाल दिखाने वाले रविचंद्र अश्विन ने कानपुर में अपनी गेंदबाजी से कमाल दिखाया। अश्विन की फिरकी के आगे Bangladesh के खिलाड़ी बुरी तरह चकरा गए। अश्विन ने गेंद को ऐसे घुमाया, खिलाड़ी चकरा गए। उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि कैसे गेंद को समझें और कैसे इस पे बल्ला चलाए। दोनों पारियों में मिलाकर कुल पांच विकेट झटके। वहीं चौथा बड़ा नाम रहा रविंद्र जडेजा का। रविंद्र जडेजा ने कानपुर टेस्ट मैच में गजब की भूमिका निभाई। उन्होंने पहली पारी में एक और दूसरी पारी में तीन अहम विकेट हासिल किए। खास तौर में अंतिम दिन में जब Bangladesh के बल्लेबाज क्रीज पर अपना पैर जमा चुके थे, तब उन्होंने विकेट लेकर भारतीय टीम को जीत के मुहाने पर लाकर खड़ा कर दिया। Bangladesh के खिलाफ कानपुर टेस्ट मैच के चौथे दिन में भारतीय टीम के लिए अगर किसी बल्लेबाज ने सबसे ज्यादा प्रभावित किया तो वो थे केएल राहुल। इसलिए हमने केएल राहुल को पांचवें नंबर पर जगह दी है। राहुल लगातार खराब फॉर्म के कारण आलोचना का शिकार हो रहे थे, लेकिन उन्होंने ग्रीन पार्क में तिरालीस गेंदों में अड़सठ रन की पारी खेलकर मैच को पूरी तरह से पलट दिया। इसलिए कानपुर टेस्ट मैच में केएल राहुल की भी अहम भूमिका मानी जाती है। वैसे आपके हिसाब से पांच वो खिलाड़ी कौन हैं जो कानपुर टेस्ट में अहम भूमिका निभाने वाले हैं, जिनके बिना कानपुर टेस्ट मैच अधूरा है? कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर दें।